Hi everyone, welcome back to health club india. उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं कि वीर्य को गाढ़ा करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि आजकल 90% लोगों में ये समस्या देखने को मिलती है कि हर दूसरा तीसरा आदमी इस समस्या से परेशान रहता है कि उसका वीर्य बहुत पतला है, उसको शीघ्रपतन होता है, नपुंसकता जैसी बीमारियां उसको लग जाती हैं और आप लोग बहुत परेशान रहते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो दोस्तों, आजकल की लाइफस्टाइल इतनी ख़राब हो गई है और कुछ भी शुद्ध नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में कुछ लगे, आप खाएं तो आपको फ़ायदा करे। तो आज मैं कुछ ऐसा घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ जिसको आप अपने हाथों से बनाएंगे और उसको अप्लाई करेंगे अपने ऊपर तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा और जो आप इन सब समस्याओं से जूझ रहे हैं आपको इससे बहुत ही आराम मिलेगा। दोस्तों, वीर्य का पतला होना कुछ आप लोगों की गलतियां भी हो सकती हैं, बचपन में जो आपने की हो, बहुत ज़्यादा आपने मास्टरबेशन किया हो या ब्लू फिल्म देखी हो या और भी किसी वजह से हो सकता है। इन सब समस्याओं से आप अपने पार्टनर को खुश नहीं कर पाते हैं और आप बहुत शर्मिंदा होते हैं कि अभी तो मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, फिट हूँ, उसके बाद भी मुझे ये दिक्कत हो रही है। तो आज मैं उसी का कुछ उपाय लेकर आया हूँ, कुछ ऐसा घरेलू नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो आपका वीर्य बहुत ही गाढ़ा होगा और आप अपनी सेक्स लाइफ का आनंद ले सकेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को एंड तक देखिएगा जिससे कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, वीर्य को गाढ़ा करने के लिए आप सफ़ेद प्याज और अजवाइन का यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज़ करके आप अपने वीर्य को गाढ़ा कर सकते हैं और आपके अंदर जो भी परेशानियां सेक्स को लेके हैं वो दूर हो सकती हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको करना ही है, आपको एक किलो सफ़ेद प्याज का रस निकाल कर रख लेना है और प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देना है और फिर इसे आप मिक्सी की मदद से इसको आपको पीस लेना है। पीसने के बाद आप एक कपड़े से इसको अच्छी तरह से छान लीजिए। अब आपका प्याज का रस निकल आएगा। अब इस प्याज में आप 100 ग्राम अजवाइन जो है मिला के रात भर के लिए रख दीजिए और रस इतना ही डालें दोस्तों जितना कि अजवाइन सोख ले, बहुत ज़्यादा रस उसमें ना डालें। और फिर इसे आप सुखा लें, अच्छी तरह से सूख जाए। और दोस्तों, सूखने के बाद आपको फिर इसी तरह से करना है कि आप प्याज के रस को गीला करके सुखा लें। इसे आपको तीन बार करना है। उसके बाद आपको इसको कूट के किसी बोतल वोतल में आप रख लीजिए, इसका मतलब चूरन बना लीजिए और इसको किसी बोतल में रख लीजिए। अब आपको इस चूरन को लेना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब इस चूरन को आपको आधा चम्मच लेना है और एक चम्मच पिसी हुई मिश्री के साथ आपको मिलाकर इसको खाना है और फिर आप ऊपर से हल्का गर्म दूध पी लीजिए। करीब एक महीने तक आप इसको करके देखिए दोस्तों, आपको जो भी प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ख़त्म होती नज़र आएगी। आपका वीर्य जो इतना पतला होता जा रहा है वो बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा और आप अपने आप को बहुत फिट फील करेंगे और ये आपके सेक्स करने की क्षमता को भी काफ़ी बढ़ाएगा और आप अपनी सेक्सुअल लाइफ का आनंद ले सकेंगे। और दोस्तों, बबूल का पेड़, बबूल का पेड़ तो सभी लोगों को पता होगा क्योंकि ये बहुत आसानी से हर जगह पे मिल जाता है। ये बहुत सीधा साधा सा पौधा है जो आपको घर के आसपास या कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाएगा। इसको बनाने के लिए आपको करना क्या है, आपको बिना बीज वाली बबूल की कच्ची कलियां और बबूल की पत्तियां और बबूल की गोंद, आपको इन तीनों की ज़रूरत पड़ेगी। इन तीनों को आप बराबर क्वांटिटी में ले लें और फिर इसको आप सुखा लें। सूखने के बाद इसको आप अच्छी तरह से कूट लें, पीस लें और फिर इसको आप कपड़े से छान लें। अब आप इसी के बराबर इसमें मिश्री मिला लें। फिर मिलाने के बाद आप दो तीन बार इसको महीन कपड़े से छान लें। अब ये आपका चूरन बनकर तैयार हो गया। अब इसको आप किसी शीशी या किसी डिब्बे में आप इसको रख लें। अब आपको इसको लेना कैसे है दोस्तों, आपको इसको रोज़ सुबह और रात को सोते समय खाने के बाद एक चम्मच गर्म दूध के साथ करीब आप इसको दो तीन महीना लीजिए। ये आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा और आपका वीर्य जो दिन ब दिन पतला होता जा रहा है, आपका वीर्य काफ़ी गाढ़ा होता जाएगा। आपकी जो सेक्स लाइफ गड़बड़ हो गई है, आपको उसमें बहुत ही फ़ायदा होगा और आप अपने पार्टनर के साथ काफ़ी खुश रहेंगे, आपका पार्टनर भी आपसे काफ़ी खुश रहेगा और आप संभोग का पूरा आनंद ले सकेंगे। और दोस्तों, जामुन की गुठली, जामुन की गुठली भी आपके वीर्य को गाढ़ा करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। जिन लोगों का वीर्य बहुत पतला होता है या वो थोड़ा सा भी अगर सेक्स करते हैं और फ़ौरन वो डिस्चार्ज हो जाते हैं तो उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। अब इसको आपको करना कैसे है मैं वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप थोड़ी सी जामुन की गुठलियाँ ले लें और फिर उसको आप सुखा लीजिए। सूखने पर आप इसको कूट के आप इसका चूरन बना लीजिए। चूरन बनाने के बाद आप इसको किसी डिब्बे या शीशी में आप इसको रख लीजिए। अब आपको इसको लेना कैसे है, आपको एक चम्मच चूरन एक चम्मच शहद के साथ रात को सोने से एक घंटा पहले लेना है और ये आपको डेली लेना है। आप अगर दो तीन महीने तक इसका सेवन करते हैं तो आपका वीर्य बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा, आपकी सेक्स लाइफ काफ़ी अच्छी हो जाएगी और आपको जो भी परेशानियां हो रही थी सेक्स से रिलेटेड वो धीरे धीरे करके दूर हो जाएगी और आप अपने आप को काफ़ी फिट महसूस करेंगे। और दोस्तों, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जिन लोगों को शुगर की दिक्कत है या उन्हें शुगर है तो वो बिना शहद के इसका सेवन कर सकते हैं। और दोस्तों, जो जामुन वाला नुस्खा मैंने बताया है, अगर किसी को जामुन से एलर्जी है तो वो इसका सेवन बिल्कुल ना करें। तो दोस्तों, ये थे वीर्य को गाढ़ा करने के कुछ घरेलू नुस्खे जो कि मैंने आपको बताए, जो आप अपने हाथों से तैयार करेंगे और अपने ऊपर अप्लाई करेंगे। इसमें कोई भी किसी तरह की मिलावट नहीं है, कोई भी केमिकल नहीं है, ना कोई मेडिसिन है जो आपको नुकसान करे। आप इस नुस्खे को अपना कर देखिए, आपकी सेक्सुअल लाइफ काफ़ी अच्छी हो जाएगी, आपका वीर्य जो पतला है वो गाढ़ा हो जाएगा, आप जो बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं आपको उसमें भी फ़ायदा होगा और आप अपने आप को काफ़ी फिट महसूस करेंगे। I hope मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मैं कोई भी वीडियो बनाऊं तो आप तक ज़रूर पहुंचे। Thank you.